Hello friend, welcome to my channel. कैसे आप सब? तो अभी स्टार्ट करते हैं हम आज का vlog. और यहाँ पे हो रखा था दोपहरी का टाइम और आज धूप बिल्कुल नहीं आई थी, कोहरा हो रखा था तो काफ़ी ठंडा हो रखा था। मैंने भैया का अपर पहन रखा है बेटे का। और यहाँ पे मैं बनाऊंगी दाल मखनी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख ली है और छौंक के लिए घी डाल लिया है, क्योंकि दाल मखनी तो घी में ही बनती है। वैसी सब्जियां तो हम तेल में भी बना लेते हैं। ज़्यादातर मैं सब सब्ज़ी देसी तेल से ही बनाती हूँ, सरसों के तेल से। रिफाइंड भी कम यूज़ करती हूँ, सरसों का तेल ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो यहाँ पे मैंने घी डाल दिया है कढ़ाई में और दाल उबाल के रखी हुई है कुकर में इधर, तो दाल उबाल के रख रखी है। अभी छौंक देते हैं और छौंकते छौंकते आपको रेसिपी भी बता दूंगी मैं किस तरीके से बनाती हूँ और बातें भी कर लेंगे। उस टाइम तो मैंने बातें करते हुए नहीं बनाया था क्योंकि पीछे से कोई ना कोई आवाज़ आती रहती है, कभी फ़ोन चल जाते हैं किसी के, फिर साइलेंट करनी ही पड़ती है। तो यहाँ पे घी गरम हो गया था तो मैं उसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा हींग। हींग मैं हर सब्ज़ी में डालती हूँ ज़्यादातर, मुझे अच्छा नहीं लगता पर फिर भी मेरे को डालना पड़ता है। मम्मी कहती है कि हींग डाले कर, तो यहाँ पे मैंने हींग डाल लिया है और थोड़ा सा जीरा अब उसके बाद डाल देती हूँ। प्याज कटी हुई है और उसमें हरी मिर्च भी बारीक बारीक कट कर रखी है एक मैंने। तो अभी प्याज डाल दिया है और प्याज को भुनने देते हैं। और इधर मैंने फ़ोन में भी कुछ चला रखा था, पता नहीं किसी की वीडियो थी, सीरियल क्या देख रही थी पता नहीं, फ़ोन भी चला के रख रखा था साथ साथ में। और उधर मैंने कुकर में ना गाजर उबलने के लिए लहसुन का पेस्ट था, अदरक वाले में कूट के बनाया था मैंने, तो लहसुन डाल दी। और उधर बड़े वाले कुकर में मैंने गाजर उबालनी रखी है, शाम को गाजर का हलवा बनाऊंगी, तो अभी गाजर कद्दूकस करके इसमें डाल के उबालनी रख दी थी। और यहाँ पे प्याज लहसुन भुनेगी जब तक हमारी, तो मैं दाल भी दिखाती हूँ आपको। दाल हमारी उबल के तैयार है। और टमाटर को मैंने उबाल के और उसका छिलका उतार के उसको मिक्सी के जार में पीस लिया है। टमाटर की प्योरी बना ली है और प्याज काट के डाल ली है। आप एक बार इस तरीके से ट्राई करना, बहुत अच्छी बनती है। मेरे घर में तो सबको पसंद आती है और सबसे ज़्यादा मेरे बेटे की फेवरेट है। चाहे उसे तीन दिन तक भी दे दो उसी दाल को, तो तीन दिन तक भी खाने को तैयार है और कोई सब्जी नहीं खाएगा। राजमा दाल ये तो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने टमाटर की प्योरी बना रखी है और उबाल के ही बनाती हूँ। तो उधर गाजर में सीटी आ गई थी, मैं उसे नीचे कर रही थी और यहाँ पे प्याज भुननी स्टार्ट हो गई थी तो मैंने उसमें थोड़ा सा डाल दिया है धनिया पाउडर। यहाँ पे डाल दिया मैंने धनिया पाउडर और साथ में मैं मूंगफली खा रही थी, मम्मी अंदर छील रही थी तो मम्मी ने आवाज़ मारी थी कि छील के रखी हुई है तो मैं ले आई थी, मुँह चला रही थी तो मैं साथ में मूंगफली खा रही थी। और यहाँ पे मैंने टमाटर की प्योरी जो बना के रखी हुई थी वो डाल दी है। और उबाल के टमाटर बनाओ तो पके तो रहते हैं, लेकिन थोड़ी देर और अच्छे से मसाले को अब पका लेते हैं। तो यहाँ पे इसमें मैंने कढ़ाई में टमाटर भी डाल दिए हैं, प्याज हमारी भुन गई थी और हल्दी तो जाती ही नहीं इस वाली दाल में, हल्दी तो डलती नहीं। धनिया पाउडर डाल दिया है मैंने और मिर्च मसाले जो भी मैं डालूँगी आपको बता दूँगी, जो भी कुछ डलेगा। तो इसे धो के और डाल देती हूँ। जैसे साइड में ये टमाटर लग रहा था तो वो थोड़ा सा धो के पानी मैंने इसी में ही डाल दिया। थोड़ा थोड़ा सा लगा रह जाता है जार पे साइड में। तो आज ठंडा हो रहा था तो आज मैंने भी जैकेट पहन ही लिया है। और वैसे मेरे को ठंड कम लगती है, मैं नहीं पहनती हूँ। सुबह मंदिर से आई तो मम्मी ने कहा कि ठंड हो रही है, मैं स्टोल लेके गई स्वेटर नहीं कि तेरे पास कपड़े नहीं है। फिर मैंने भैया का पर रखा था, भैया स्कूल गया था निकाल के तो वो पहन लिया। यहाँ पे मैंने इसमें डाल दी लाल मिर्ची, एक हरी मिर्ची डाली थी और थोड़ी सी डाल दी है तीखे वाली लाल मिर्ची। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा टमाटर को पका लेते हैं। जल्दी से ही पक जाता है क्योंकि पहले से ही पका रहता है ना, तो जल्दी से ही पक जाता है। और यहाँ पे हमारा टमाटर पकने वाला होगा तो इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा तो मैंने डाल रखा था दाल में उबाली तब, और थोड़ा सा अभी डाल दिया टमाटर प्याज की प्योरी के हिसाब से, जैसे मसाले का थोड़ा सा नमक अभी डाल दिया मैंने इसमें। और अभी डाल देते हैं दाल अच्छे से मिक्स करके। तो इसमें है उड़द की दाल और राजमा और थोड़ी सी चने की दाल। तो ये तीनों चीज़ मिक्स करके सबसे ज़्यादा उड़द की दाल है, फिर राजमा है और थोड़ी सी एक मुट्ठी चने की दाल है। तो ये तीनों चीज़ मिक्स करके मैंने रात को भिगो दी थी और सुबह उबाल दी और अब हो रहा है दोपहरी का टाइम, तो मैं अभी इसमें छौंक लगा रही हूँ और बहुत टेस्टी बनती है। आप एक बार ही ट्राई करके देखना। बनाते तो सभी हैं लेकिन कोई तरीका अलग अलग होता है सबका आप अपना, तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, हो सकता है आपको भी पसंद आए। मेरे बेटे को तो बहुत पसंद आती है। पहले मैं जब दाल मखनी नहीं बनाती थी, हम बाहर से लेके आते थे, तो जब भी खानी होती थी, हम बाहर से ही लेके आते थे। फिर एक बार ही बनाई मैंने तो मेरे बेटे को बहुत अच्छी लगी। अब उसके बाद हम कभी भी दाल मखनी बाहर से नहीं लेके आए हैं। जब भी खाते हैं तो घर में ही बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दाल डाल दी है कुकर में, कढ़ाई में, और साथ साथ कपड़ा भी मारते रहते हैं। थोड़ी थोड़ी छींटे गिर जाती है ना इधर उधर से तो इसलिए साथ साथ कपड़ा भी लगाना होता है। तो यहाँ पे दाल अच्छे से कर दी है मिक्स मैंने, और अब इसमें मैंने फ्रेश मलाई ली है मतलब ताज़ी दूध की मलाई थी। एक कटोरी है, बड़ी है मेरी कटोरी तो थोड़ी सी खाली है, नहीं तो एक कटोरी मलाई है। और इसे अच्छे से फेंट लिया है और अब इसमें डाल देते हैं। गैस को मैंने कम कर दिया है और अब इसमें डाल देते हैं और साथ साथ में हिलाते भी रहते हैं क्योंकि मलाई फटने का डर होता है तो इसलिए मैंने गैस को धीमी कर दिया और साथ साथ में मिक्स भी कर रहे हैं। आप अमूल की फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, घर की मलाई ना हो तो, और घर की हो तो घर की भी डाल लो, इससे अच्छा तो क्या होगा। तो यहाँ पे मैंने घर से ही दूध की मलाई ले ली है और अब एक चम्मच में ले लिया है मैंने बटर और इसे गर्म करके पिघला लेते हैं। और देखो दाल हमारी ऑलमोस्ट बनके हो गई है तैयार और बहुत टेस्टी बनती है, ना कोई तामझाम ना कुछ ज़्यादा की चीज़ें डलती हैं, लेकिन टेस्टी बहुत लगती है। तो आप ज़रूर ट्राई करके देखना, मेरे बेटे की तो फेवरेट है और भाई मुझे भी अच्छी लगती है। हमारी मम्मी कम खाती है, मम्मी को राजमा छोले पनीर ये चीज़ें कम पसंद आती है, तो मम्मी कम खाती है, हमें तो बहुत पसंद आती है। तो यहाँ पे ले लिया मैंने कसूरी मेथी और हमारा मक्खन हो गया है गरम पिघल के, तो उसमें मैं कलर वाली लाल मिर्ची, देगी मिर्च और कसूरी मेथी का छोंक बना के दाल में डाल दूँगी और हमारी दाल हो जाएगी बनके तैयार। आप रोटी, नान, चावल जिससे मर्ज़ी खा सकते हैं। तो मैंने तो भाई सिंपल ही रोटी बनाई थी, चावल भी नहीं बनाए थे इस टाइम पे, तो सिंपल रोटी बनाई थी और दाल बनाई थी। आप नान के साथ भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन मैंने बनाए नहीं थे, मैदा भी नहीं थी और फिर मैंने बनाए भी नहीं थे। मैंने कहा वो बिल्कुल गर्म ही खाए जाते हैं। और फिर भैया जा रखा था स्कूल, मैंने कहा वो लेट आएगा फिर बार बार कौन बनाएगा, और इसलिए मैंने रोटी ही बनाई थी सिंपल, नहीं तो उसके साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे हो गया था हमारा छोंक तैयार, तो मैंने इसमें डाल दिया था, घी में ही छोंकी थी और मक्खन का छोंक लगा दिया और मलाई डाल दी, तो हो गई हमारी दाल मखनी बन के तैयार। तो मखनी तो वो इसीलिए होती है, उसमें सारी चीज़ घी की ही डलती हैं, या क्रीम डाल लो, मलाई डाल लो, जो भी। तो देखो यहाँ पे हमारी दाल हो गई है बिल्कुल बन के तैयार। आप जैसे मर्जी खाना चाहो, चावल रोटी वैसे ही खा सकते हो। हरा धनिया मेरे पास था नहीं तो इसलिए मैंने नहीं डाला।